इस दा जो भी अजे एक कॉपी हार्ड कॉपी न मिले ते तुसी वाटसाइप दा नमबर अपना वाटसाइप दा नमबर आपको लिखा दे और वोटसाइप आपको ये मिल जाएगी बाकिया हो रही है तो फिर मतलब बे डिले नहीं होएगी को अब कि एक काधा भेज दो ना सारों के पास आपको अब साथ करें इस दिए अब करें आज वगार आज अब अब सार इस रिवारों कि नहीं तेरे लीडर तो छुडाया काल सेशन जाज अक्टर को पेश करें कि मेरव ब कर फेस्ट अजसापता लिट और ररह्यां कं। स्यालाइब एफ सरो इसलाम आपड क्लों आई प्रजाब मोकि इसलाम वादन य पार nieu सब्क Elevano और से कडि़िए तृछ और के अगर्दीठ टेम differsš know क्या जी तो आपको आप करो न कुछ ना ऑग ओड़ा समत करना करें दिए कि जिद्व को फार दों रॉष ओड़ तो वेशाहिं तो सीर्म आपकल्ग इंवर ब्रॉठ तो ओन पर दापने पूरे वाले दार रही बूले बाले दिए अरही तो पूले बाले देदेए वेचोर तो प्रहू हुए साइर अझाट्री सॉपराद्री कि अधर्ट्राद रिजिए की एड़ा की नहीं है जूआ अब जावित कर दो बंदे करेंगा तो अपर बंदे करेंगा इसको जहां मुदा करेंगा अब जो से अदर करेंगे तो बादेगे इन पते हैं। प्रफल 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 कि अधिक अधिक अधिनिया को अधिस्टेश्टेक्स इसोते अधिश्टेश्ट कुषिए दोकर सा था है थे दोक्रायद करता था है पाले नहीं दोक्राइब पड़ कोने को आपसे लेकर वे तक भी जाना वाराइब कर दो इसे अवर मिशन नहीं नहीं पर दो तहां है कहीं भी रख दें कहीं भी रख दें कहीं भी रख साथ फैर कृटी को फैर ले रावजर बावज़ कर दो दार विए कि यह अंड़ पर संब बाइख टिर एग्षाइब और नियुक्त करने शुरू करने शादर और ने शुरू कर देगे वादकर को लाइब भी नियुक्त जोजा साथ पहले तुलावत फोड़ा है और जोजा साथ पहले तुलावत फोड़ा है जोजा साथ पहले तुलावत फोड़ा है दर चुके हैं याज एक आपको याद होगा एक कांफरेंस फ्लैटी जोटल में जेर सदारत सरदार लतीफ खान खोसा हुए थी पंदरा अपरैल को और राउंड टेबल एक हमने मुल्की राउंड टेबल किया था। उन दोस्तों के साथ जो उस मुल्की राउंड टेबल में थे। हमने कल अक्सर के साथ मशुरा किया और इस नतीजे पर पहुंचे कि हमें ये इसमें कुछ करना चाहिए और कुछ किर्दार वुकला का होना चाहिए चुगता साथ बैठे हैं आहमद अवैस साथ बैठे हैं जांगीर जोजा साथ बैठे हैं खुरम खोसा साथ बैठे हैं दीगर हमारे दोस्त और साथी शादाव जाफिस साथ बैठे हैं और हमने और कई हमारे दोस्त जो कराची में हैं जो दीगर अजला में हैं जो आपके यहां जो लहोर हाई कुट बार के सदर हैं जो सुप्रीम कुट बार के सदर हैं उन सबसे मुशावरत करके हमने यह सोचा कि आज हम उसी तसलसल से 15 अपरेल 2023 के तसलसल से आज कुछ मदीद आगे का लाया अमल और हिकमत अमली और क्या वुकला की डिमांड जो सकती हैं आज की सूरत आल में मतालबात हो सकते हैं उनकी रोशनी में हम आज आप से के साथ मिलें और प्रेस कांफरेंस करें और इंदिया दें कि आएंदा कुछ हम लायामल सोच रहे हैं के नहीं क्योंकि सूरत आल तो बहुत खराब हो गई है कि अदालतों के हाई कोट और सुप्रीम कोट के फैसले नहीं माने जा रहे हैं और एक तवाइफल मलूकी और अनर्की क्रियेट हो गई है पर मैं इस पे ज्यादा बात अबी नहीं करता हूं पढ़ देता हूं ताकि ये रैकॉर्ड पे आ जाए और पाकिस्तान लॉयर आपको आप में जो भी चाहेंगे उनको वो वाटस एप नंबर आप देंगे सरदार खुरम खोसा साब को तो वो आपको वाटस एप में ये सारा टेक्स्ट मिल जाएगा सौफ्ट कॉपी अगर व हो रही है वो भी दे देंगे पाकिस्तान लॉयर आपक्शन कमिटी पी लेएशी आफ्ट दू देलिबर देलिबरेशन इं चोंसल्टेशन विट इन इसीनियर लॉयर्ड दे कंट्री वू कॉप्रिसिपेट इन इन राउंड टेबल कांफरेंस हैं लोंट फिफींथ आप्री फotoisaal 2023 अठलब दूुन अजद्रम्ट इन लॉइन ग्रीक्राइब प्रण लॉयर्ड गांण तोट्टीज आपर इन इस डवि कॉनचन धर्च पहुंचेय पन्चेयां सारी कॉफूर सार्च घर अट्रम्ट थीस पहुंचोंचेये हम इस नतीजहऑए पहुंचेyaं सारी कि ऑड़ कि अज़ आनके कि अज़ बसे अजैसे आप लाविजी अज़ फे अज़ इस फिर शेर्सब कि अज़ एंद नहींज भूस्ट एंध इसलमाबद यज़ ऑज़ कि मेरें चीफ मिन्स्र पुजाब जोजी पर्वेदी लाइब ए रए्ट उड़ी पर्वेदेलाई ए रियर्स और रियर्स अधन फिलित को तुछिशन थे जाने लाज़ी को जाजरी पुछिए देवालने जारा लाजरी जांगेंगा। मज़री, to a police force known for abuse and torture. The maltreatment of demeaning and the malintent of demeaning superior courts and their judges by brazen public and outrageous defiance of their express orders as has become the routine of the present caretaker government as was of its predecessors immediately in the preceding administration, Shahbaz Sharif sahab की जोहिए्ट. And whereas every possible command, duty, constraint, prohibition, or liability by or under the constitution of the Islamic Republic of Pakistan has been flouted with impunity and the constitution reduced to a nullity, this is the more particularly apparent in the manner in which two provinces have been ruled by nominated, assumingly caretakers, administrations which have outlived their constitutional terms of 90 days and have become usurpers under the constitution. The obvious intent of refusing to hold elections to any assembly within the 90 days prescribed by the constitution as well as by the honourable supreme court and these chair takers, chair takers, kurci, failing to direct the police forces under them to protect public property particularly that related to valuable and sensitive defense establishments from perfectly managing isolated groups of antisocial elements and thereafter to arrest and detain a vast spectrum of political cadres and leaders, men and women, old and young, and to prevent and obstruct their release even when directed by a superior court. And whereas the situation has become so chaotic that there seems to be no government to control galloping inflation, record in unemployment, malnutrition, and inflation, unprecedented suicides, closure of industries and businesses, power, gas and fuel shortages, as well as the disappearance from the markets of such essential commodities as ATA, sugar and medicines. The unending levy of heavy and heavier taxes and price hike has wiped out and eliminated the middle class and broken the back of the poor who are reduced to starvation. The burning of the electricity bills by the people and the shutterdown of businesses across the country with the chair takers, the chair takers least concerned is likely to increase into an uncontrolled suicidal rakhse bismil. And whereas public law and order have completely broken down, governance and society pulverized by street crimes, housebreakings and decoities, unending assaults on women and children, with the police often found a guilty party and a stakeholder to the mischief, the janawala carnage, the janawala carnage was no less horrifying than the 9th May mayhem because this additionally and globally disfigured the image of Pakistan abroad. and whereas the lawyer's community has been following the descent of society towards anarchy and total atomization of civil society with concern and trepidation. atomization but it appears that now the time has come that this community, the lawyer's community to also wane and at a minimum ensure the upholding of the rule of law tempered with justice, tolerance and goodwill for all. Now, therefore, we, the undersigned as well as those who have communicated their consent and request to be deemed as signatories to this declaration, we resolve to ensure that we resolve to ensure that authority and dignity of the courts of law is upheld by all sections of society and the courts and the courts and learned judges to immediately and without any reservation accept the authority and respect of the incumbent chief justice whomsoever he may be from the day of his taking oath to the last day of his tenure. The authority and dignity of all other institutions, civil or military, strictly within the parameters prescribed by the Constitution has to be recognized. Progress, we have to ensure that progress is made towards the goal of restoration of a peaceful and tolerant state of affairs within which all citizens and institutions, political and non-political, play their constitutionally mandated role leading to all the peoples and parties of Pakistan to coexist in peace and harmony and to serve the poor and needy in a spirit of reconciliation and without prejudice, hatred or attrition between any and any persuasion religion, caste, creed, color, class, gender, age, station, status, wealth or disability. The restoration of democracy which is the essence of the Constitution by holding the general election within 90 days as mandated by Article 48.5 of the Constitution and allowing no delay on any pretext whatsoever as were deferred indefinitely in the case of Punjab and Khaybar Pakhtunkha despite the clear verdict of the Supreme Court of Pakistan and even more emphatic provisions of the Constitution 48.5 there is a line clause and it's a line when the president dissolves the assembly he shall appoint a date not later than 90 days not later than 90 days for the election not later than 90 days it's not within 90 days it's imperative it's hard to tell you it's negative imperative it's imperative it's not any method and it's not it's not and it's not it's not and it's not the fourth with release of all lawyers political carders and leaders arrested or detained and a discontinuing of all intimidatory tactics preventing them from enjoying the fundamental right of freedom and the ability to perform their professional and social obligations we emphasize that the government in Pakistan needs to prioritize the pain and suffering of the people over the dictates and prescriptions of international money lenders we emphasize that the government of Pakistan needs to prioritize the pain and suffering of the people over the dictates and prescriptions of international money lenders we will strive for convening a grand political dialogue amongst all political parties to ensure free and fair impartial elections within 90 days and to this purpose this Pakistan lawyers action committee formed by the round table conference held at lahore on 15th april 2023 appreciates the courageous efforts of the supreme court bar association and its leadership in convening a convention on the 7th of september on the same objectives as are being presented and unfolded now we support the 7th of the september convention and call upon all lawyers who can to participate the Pakistan lawyers action committee PLAC demands the authorities to accept the lawyers demands of one the full restoration of and compliance with the constitution in in recognition of the fact that the bills not signed or deemed to have been signed by the president and thus not assented to are not acts of parliament to immediately restore the constitution and full obedience to the law barring the bills not assented to by the president of Pakistan the recognition that all military courts are incompetent to try civilian citizens of any charge and therefore calls upon the government to discontinue the policy of setting up military courts it calls upon the election commission and the government to hold elections within the mandated 90 days the right of full and free participation to all political parties their cadres and leaders on a truly level playing field is also demanded irrespective of the leader or the party or the persuasion he may belong to this is not a forum of any particular one political party it is a forum for all political parties the immediate revision of all utility bills and the rationalizing rationalization of all taxes payable by the people of Pakistan failing which the Pakistan Lawyers Action Committee will convene an All Pakistan Lawyers Convention to achieve the above objectives through a nonviolent movement in accordance with law and fundamental rights in coordination with the Supreme Court Bar Association the High Court Bar Associations the Provincial Bar Association and all District Bar Associations as there have been several as there have been several most honorable presidents of the SCBA since 2007 to maintain continuity with the last movement undertaken by the lawyers 2007 to 2009 a peaceful and successful movement Mr. Itzad Hassan Senior ASC has been requested to preside at the convention in the capacity of the Chairman National Coordination Council elected for the indefinite tenure of that movement in August 2008 this presently has the signature and endorsement of all our friends here in their various representative capacities also and their seniority and respect in the bar starting with Sardar Latif Ahmad Khan Latif Khan Khosa who is presiding over this press conference I request it it's open for your questions please please sir जो force है loyal force है वो बाहर associations के पास है काउंसल की regulatory authority होती है तो बन्यादी तोर पर बाहर गांसल है जो mobilize करती है और पाकिस्तान की वुकला की आवाल बनके सामने आती है लेकिन अच्छी बात है अगर वो पाकिस्तान बाहर काउंसल कर रही है तो वो भी यह नहीं है कि आईन के मुतसादन कोई बात कर सकते है अगर वो आईन पर अमलदारी को यकीनी बनाने के लिए वो सरफ जो है मस्बत कदम लेके call देती है तो हम उन्हें भी खुशाइंद कहते हैं और खुशामदेत कहते हैं और हम उनके साथ तावन करेंगे तो कोई ऐसा तफरका नहीं है लेकिन बार एसोसियेशन की चुके नियुमेरिकल स्ट्रेंग्ट उनके पास है वो कला की तो ये साथ तारीक को जो किये इसलिए हमने उन्हीं के लिए बहर पूर अंदाज में कॉल दी है बाकी वो पाकिस्तान बार काउंसल अपने तहीं बीस बाइस लोग करते हैं तो या कमों बेश करते हैं तो जरूर करें वो भी कभी आई इनके खिलाफ कोई बात नहीं कर सकते हैं येस प्लीज वुकला तहरीक तो हमने शुरू कर दी है यही तो आपको अर्ज किया है कि अगर इस तरह के ड्रेकोनियन मेथेड़् ये खत्म ना हुए अगर इस तरह से अवाम पर जो महंगाई का बंब फेका गया है और जिस तरह से एक कियोस और अफरात तफरी की सिचुएशन आई यह शुटर डाउन हो रहा है बिल्स जलाए जा रहे हैं पेट्रल को बढ़ाया जा रहा है लोग उनका जीना हराम कर दिया है यह बतार हमारे वोकला के आईन पर अमल दारी देखें अगर लीडरलेस लीडरलेस मॉब की शकल में अगर इस तरह लोग निकलेंगे लेवे लिंच एवरीधिंग सुसाइटी पुलिटिकल पार्टी का यही फाइदा होता है कि वो अपने जो कारकुन वरकर्ड भूवमन्ट होती है उसको चैनलाइज और रेगूलेट करते हैं एक मकसदियत देते हैं उस मकसदियत के लिए उन्हें रैली करते हैं और उनको डिसिप्लिन और चैनलाइज करके हारनस करते हैं उसमें सुसाइटी का इंटेक्ट रहता है और मकसद दियाल हो जाता है जब मॉब निकलेगा तो वो तो फिर तबाह कर देगा दुकाने लूटेंगे आपके घरों को, हमारे घरों को, गाडियों को अलाँ ना करे कि वो नोबत आए तो इसलिए हम उसको इस इवेंच्वालिटी को रोकने के लिए हमने ये शुरुआत कर दिये और जिस तरह से ये जो है नवे दिन से मुतजावज कर रहे हम अभी से इस तहरीक को हम पिशावर से शुरू करेंगे और डाउन राइट हम सारे उस पे जाएंगे हमने सिर्फ ये साथ तारीक को ये देख रहे हैं कि लॉयर्ज ये सुप्रीम कोड बार एसोसियेशन का हो जाए इन्शालला हफता दस दिनों के बाद आप देखेंगे करें हम सारे मुल्क में ये मूवमेंट चलाएं जाएंगे अपके अपने सारे लोग घंस पड़े हैं ये उससे बद्तर है चलें वो तो कोई शक्स ताना सामने ये मिनी मार्शल लौ है अन्डिक्लेरड मार्शल लौ है देखें अगर आप आईन को नहीं मानते आप सुप्रीम कोट और हाई कोट को नहीं मानते कानून को नहीं मानते आप केर टेकर जियो है गर्वर्मन्ट ला मतनाही सिल्सले पे चलाते हैं आप जमानते होती हैं आप उनको दोबारा जो है वो पाबंदे सलासल कर देते हैं तो फिर ये क्या है क्या है मैं आप से पूछता हूं मार्शल लौ नहीं है तो क्या है तो इसलिए सुपरमिसी ऑफ कॉंस्टिटूशन के लिए रूल आफ लौ के लिए और एक आईन की पर अमद्धारी के लिए अदालत के जो है इज़त और वकार को जो है मलहूज रखते हुए हम ये तहरीक चला रहे हैं कि खुदारा और उसका दो ही होगा मैजिस्टी ओफ लौ एंड इंडिपेंडन्स ऑफ जूडिशिरी उसको हम इंशूर करेंगे और इसमें सारा इहाता हो जाता है तभी आप कानून पर अमलदारी करेंगे तभी जमूरियत बहाल होगी और आपने देखा कि जमूरियत आप तो मुस्लिम लीग नून भी कहने पर मजबूर हो गई कि अगर फरवरी में नहीं करते तो पीपल्स पार्टी और हम ट्रक पर होंगे और फिर जब सवाल उन से किया गया तो उन्हें कहां पीटी आई भी हमारे साथ हो सकती है शामल तो इसका मतलब यह हुआ कि सभी अब सियासी जमातों को नजर आना शुरू हो गया है कि कोई ऐस जियावलाक ने कहा था मसबत नताइज तो मसबत नताइज तो अभी आपको नजर आने नहीं है एलेक्शन्स में तो मसबत नताइज चूंके नहीं आ रहे तो इसलिए ये इसको तवालत देंगे और तवालत जाहरे किसी भी सियासी जमात को सूप नहीं करती है आप हमने प्रेस कांफरेंस तो जाहर है कि अंडू कुछ भी नहीं कर सकती है हम तो हकूमत को या जो है उनको भी नहीं कह सकते कि भाई नवे दिनों के बाद आपका कोई मैंडेट नहीं है आप तो घर जाएं हमने यूजर पर का लफस्तमाल दिया लेकिन देखें ये शर्म नाक है कि हम एक पचीस करोड अवाम अटामिक पावर दुनिया की छटी बड़ी फाज हमारे गहरत और हमियत को जिस तरह जलील और रुस्वा कर दिया है कि हम धिकारी बनके दुनिया से एक ट्राची दे दो और खुद प्राइम मिनिस्टर साब का जो गुजर गये हैं वो कह चुके हैं और आज भी उसका तसलसल है माइंड यू यह कोई चेर टेकर जो आए हैं यह कोई इंडिपेंडन नहीं है यह उन्हीं का तसलसल आ रहा है माफ कीजिएगा तो यह जिस तरीके से कीमतें बढ़ा रहे हैं आते सारी बीस रुपए उसकी बढ़ाई अब बिजली के भी बढ़ दिये जो आप देख रहे हैं तेल के बढ़ा दिये गैस के बढ़ा दिये कीमतें आस्मान को चूने लग गई हैं डॉलर जो है वो साड़े तीन सौ पे नहीं मिल रहा है आपको डॉलर जो है आप अफगानिस्तान और इंडिया से भी बत्तर हो चुके हैं इस महामले में पागिस्तानी एक करोड पाखिस्तानी जो बाहर है अवरसीजंड पागिस्तानी है आप उसको हक दें वौट का आप उसको हक दें एलیک्शन लड़ने और हकोमत बनाने या हकोमत में आने का वो आपके सारे करदे उतार देंगे बशर्टे के उन्हें एत्माद होगा कि आपकी ये हकुमत जो है ये नुमाइंदा है अवाम की जब अवाम की नुमाइंदा होगी जिसमें ओनर्शिप अवाम की होगी और यही आईन की रूह भी यही है कि रियासत है यह आईन की हक्मरानी हक्य हक्मरानी अगर रियास्त से आईन की हक्के हुक्मरानी निकाल दे तो आईन है ही नहीं रियास्त ही नहीं है और उसी की ताबेदारी वफदारी आईन की और ताबेदारी सौरी वफदारी रियास्त की यनि अवाम की और ताबेदारी आईन की ये दोनों चीज़े नहीं हो रही हैं बत्किस्थी ये दोनों चीज़े आप यकीनी बला दें मैं किसम से कहता हूँ आपको आई एम एप से जान से चुटकारा मिल जाएगा और पाकिस्तानी जो बाहर बैठा है वो शायद हम सबसे ज्यादा मोहिब वतन है क्योंकि वो जिस कमाई करके अपने बच्चों की और पाकिस्तान में वापस पैसा बेड़ता है वो हमारे लिए बहुत काफी है देखें अम जिस सयासी जमाद से मुंसलिक है मैं और मैं और दूसरे का मैं वो खुद वकीन हूँ हमारे सभी के साथ है जमात इसलामी से भी हमारे राप्ते हैं सभी से हैं देखें हर कोई जो है वो मुतफिकर है मैं हर एक को मुहिब वतन कहूंगा ये हमें रट खत्म कर देनी चाहिए कभी हम कहते हैं कि ये दाइरा इसलाम से खारज है और कभी कहते हैं यह पाकिस्तान का जो है दुश्मन है यह चीजे हमें खतम करनी चाहिए हमें यही चीज जो है मेल जुल कर करना पड़ेगा और जो भी हमसे साफका खल्टियां हुई है सभी से हुई है मैं ये नहीं कह रहा हूं सभी से हुई है लेकिन अब वक्त आगया है पाकिस्तान डूब रहा है खुदारा इसको मत डूबने दें और इसको मिलकर हम सब ने जो है करना है आज अगर ये फेर और फ्री एलेक्शन की तरफ ये अजम करके करा दें अवे दिन के अंदर ये मसाहि यकीन से कहता हूं आपको हलो सकते हैं एक कर दो है उनके वालत साब मेरे पास आये थे पिछले हवते ही आये थे किसी को साथ लेकिया आये थे किसी से मैंने बाहर भी बात की थी आप ही के कोई कोरिस्पॉंडेंस के साथ उन्हें ये इंडिया दिया गया है कि वो जिन्दा है मैंने का शुकर है कि जिन्दा है लेकिन बाप को मिलने नहीं दिया जा रहा अभी तक हमारा तो तकादा यही रहा है सुप्रीम कोर्ट में भी आपने देखा होगा जब पर्टिशन चल रही थी इत्दाज आसन और जिसको मैं नमाइंदगी कर रहा था उस में भी बार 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 हमने इमरान रियास का नाम लिया था तो ये इस विलिप में भी हमने का है ये मिसिंग पर्संस वाला कॉंसेप्ट खतम होना चाहिए यहां से चौधरी परवेज इलाही साब को जिनों ने उठाया आपके सामने मुडासे मारे हुए थे ओभाई सामने आओ अगर तुम्हारे पास वारंट है कोई भी रिजिस्ट नहीं करेगा ये क्या है कि आप उठा के ले जाओ और उसके बाद पता ही नहीं है बेद शुमार वो जो है ला पता हैं लोग मिसंग पर्संस का ये बहुत बड़ा इशु है ये पाकिस्तान के बन्यादी हकूब से जो है मांक मुतसादे में हम इसकी शदीद मुझमत करते हैं और हम आपकी न सिर्फ आपकी जैनलिस्ट बरादरी के साथ हैं जिसके साथ भी हो जिसके साथ हमारी निगा में अवाम के तौकवात पर पूरी नहीं होते रही हैं ये तो कमस कम है बड़ी मदम बात भी करूँ तो ये वरना तो वो तो बहुत ही जल्म और जबर कर रहे हैं पर हमारी तौको हमारी अदलिया से भी है और सुप्रीम कोट में अब दस दिन रह गए हैं हैं तायर होने में हैं दस-बारा देन हमारी ये एक लहाज से उन से दरखास्त है कि दो चाहर दो तीन आसे की मुक्दमात हैं जो राइप हो गए हैं जो सुने जा चूके हैं जिसमे बैस हो चुकि ए हैं फो जाए जानी जैनरल ने कोई आदा गंटा लेना है यो कुई सारे जो ने सारी बैस सुन ली इसी तरह वो आमेंडमेंट्स का जो प्रेटिशन है प्राक्टिस और प्रोसीजर एक यह ऐसे मामलात हैं जिन को अब चीफ जस्टिस साब को अधूरा छोड़ के नही जाना चाहिए वो खुद कहते हैं कि वो तमाम मामलात जो हैं उनके सामने जो उन को वो निप्ता के जाना चाहिए उनको बिलकुल निप्ताना चाहिए उनको हमारे हाथ में फैसला करें हमारे खिलाफ करें पर फैसला करके जाएं बजाए हम उसके बाद फिर नए सिरे से बहस हो रही हो नए सिरे से सब कुछ इस वक्त चीफ जस्टिस पाकिस्तान का बड़ कलीदी किर्दार है इस नफसा नफसी और गेर यकीनी सूरत को खतम करने और ये गेर यकीनी सूरतियार सिर्फ और सिर्फ जिस्टिस अमर अताब बंदियाल साहब के इस फैसले से ये फैसले नहीं कि फैसले हमारे आक में होता है ये खिलाफ होता है फोजी अदालतों के आक में या खिलाफ पर इस फैसले से होगा कि ये बेंच बने टाइम बहुत थोड़ा रह गया और बेंच बने और बेंच फैसला करें आगे ये किसमत है किसी की कोई कॉर्नीलियस के रूप में उबढ़ता है कोई कॉर्नीलियस के नक्ष़ कदम पे चलता है और कोई कॉर्नीलियस के लाता है या कोई मुनीर के लाता है ये अपनी अपनी किसमत है इस पे हम कुछ नहीं कहना चाते है पर ये एक मौका सिर्फ उन के लिए नहीं है कि एक अपनी फाइनल लिनिंग्स में लास्ट टू ओवर्स में वो एक मैच को जीते हैं ये मौका काम डिमांड करती है काम बहुत तदब दब जब में इन अमेंड्मेंस तदामीं पे जो कौवान ہیں जिन को हो सकता है गागी फाइदी साथा तब आकर तस्वेम ये नहीं करें वि guard अपने हैं अवाम तवक्व रखते हैं कि इस बेयकिनी को वो अपने पीछे छोड़ कर नहीं जाएंगे और इस इन मामलात इन ऐसे केसिस का हत्मी यक्सुई से फैसला कर के दें जाएंगे और हम उनके लिए दौा करेंगे के वो कारिनीलियस के कबीले के पाए जाएं में पाए जाएंगे बहुत अच्छा सवाल जिया आगा देखें ये जारा सुनिएगा बड़ी जाएंगे बड़किति ही है के आपने पहले भी जो वजीरबाद पर हमला करżenा और जिसने भी कीया तो उसका रशायबा और रंग क्या दिया गया मजभी रंग दिया गया और जिस शक्त को सतो भुला के तोते की तरह बियान रिटवाया गया, उसने भी कहा जी, इन्होंने ऐसी ऐसी बतें की हैं जो इसलाम से मुतसादिम है, और इसलिए मैंने जए ज़ाए मैंने जजबे में आकर इसलाम रिचार से सरशार होकर मैंने यह किया, ये फिर अतातारड ये जिसने भी ये इतना लंबा चोड़ा ब्यान दिया है ये फिर उसने अकसाने की कोशिश की है मरियम ने भी और जिसने अकसाने की कोशिश की है कि कोई फनाटिक उठे और इमरान को कतल कर ले और फिर वो कतल वाजब कतल तसबर करके तो उसको जो है भेंट चड़ाया जाए मजब के भेंट चड़ा के तो पाकिस्तान को भी खुश कर दिया जाए और इस तरह से जो है एक अपना मजमूम मकासद के लिए इमरान खान को लहद में उतार दिया जाए शर्मानी चाहिए और वो ऐसा लगव जूटा इजाम लगा है जिसकी खुद पी टी आई ने तरदीद की है कि ना वो हमारा वकील है ना हमने उसे रखका है यह कहां से मरियम और यह जो है तार अतार लेकर आया है लेकिन आप ताने बाने देखिएगा कि जब वजीरबाद में भी हमला हुआ था तो यही कहा गया था अब भी इमरान खान को यह शक है कि मुझे कतल करवाएंगे यह यह अटक जेल में कतल करवाने का मनसूबा बनाया हुए मुझे खुद उन्होंने कहा था कि मुझे कोईटा में ना जाना दिया जाए कोईटा में मेरे उपर जो है इस तरह का करेंगे तो ये इस तरह का इनोंने एक बियानिया बनाकर अब के रुश्दी को लाकर और रुश्दी के वकील को राकर और जो है इतना गुसाखِ रसूल बनाकर और इमरान खान को उसी जाचे में वो वैबाउट करके और ये जो है एक मज़मूम किये ताकि अगर हो तो हम कहेंगे जी ये वोकील है इमरान खान का ना उसने अंगेज किया है ना उसने जो है उन्होंने तरदीद किया है मुझे खुद खान ने का है मेरे जो पता ही नहीं है ये कहां से लेकर आ गए तो ये शर्मानी चाहिए अता तारड को भी और अता और मर्यम बीबी को इसमें मैं एक चीज़ दराज कर लो ये जूटा इल्दाम लगाना इस किसम का जूटा इल्दाम लगाना ये दाबता ये ताजीरात पाकिस्तान के तैट भी और बलास्वमी लाज के तैट भी एक खुद जूर्म है और उसको वोई सजा होनी चाहिए जो सजात तजवीज वो करता है आ मिसाल के इल्दाम लगाके जूटा इल्दाम लगाके ये जो चेर्मेन पीटी आई है ये चीज पाकिस्तान की सियासत से खतम होनी चाहिए थी ये कि किसी में जूटा इल्दाम लगा और पाकिस्तान में हमारे इतने लोग जनूनी हैं कि एक बंदे को आप बस कहा दें कि उसने पीछ आड़ से श्रूर हो जाए भागना च्छोर च्छोर सारा ब़धार निकर जो इसको पकड़ारा लग जाता पर पीछे और उसको चोरकरके और मातश्रू कन और कोई बचाने भी आए, कोई कर दूर को दुछ कर दो प mitad कर लो इसके कि रेंक हैंप इसको भी मार देते के तौर पे इस्तवाल करना चाहरे है यानि पिस्तौल असल में अता उल्ला तारफ ने खेंच के निकाल के और इमरान खान पे एम किया और मर्यम ने ये तो आसान मासूमाना अंदाज में कह देना कि जी वो बड़ी हर्दा सराई हुई है हमारे दिल में बड़ी तकलीफ हुई है कि रुष्टी जैसे लहीन मलून का जो वकील है उसको उसने कर लिया है ये क्या है ये पिस्तौल लेके और खड़यों के निशाना लेके खड़य हम किसी पुलिटिकल लीडर पे ऐसा जबर नहीं चाहते हम मैं मैं हम मैं ये बर्मना कहते हैं कि कुछ ऐसे शक्सियात और ल बीच में क्याई होंगे जिस को क lawn है उसका क्यू नहीं का जिन को कुछ हो गया जिन को कोई कई ख़ुदाना खाला खाला कुई हमला हो गया उनकी मौत बाके हो गए तो पाकिस्तान सारा पागल हो जाएगा है आदे पागल होंगे दूसरे वह पागल उन पागलों के खिराफ एक खाना जंगी होएगी, स्वाइफल मलूकी होएगी, एक अनार्की होएगी, वो कौन से बंदे हैं? एक मिया मुम्मन नवाज श्रीफ को कुछ हो जाता है, दो मर्यम बीबी को कुछ हो जाता है, खुदाना खास्ता, इनको खुद ये ऐसास होना चाहिए, हमारे जैसे जो मा जा सकते हैं कोई नीपर, अगर मर्यम को, नवाज श्रीफ को, चेर्मेन बिलावल को, आसिफ अली जरदारी को, इमरान खान को, इन में से किसी एक को, कोई इस किसम क्या कोई असैसिन और कोई जनूनी मार गया, तो फिर पाकिस्तान में शायद पाकिस्तान को बचाना और एक कठा रखना भी मुश्किल हो जाए, बीबी शहीद के वक्त, ये क्रेडिट देना पड़ता है, कि जब आग लगी भी थी, काड़ियां जाल रही थी, सारे शाराएं बंग थी, और ठाने जाल रहे थे, तहसीले जाल रही थी, गर्वर्मन्ट बिल्डिंग जाल रही थी, तो वासिज दरदारी साब ने, ये काका पाकिस्तान खपे, यानि पाकिस्तान को हमने रखना है, जब बाहर सिंध में बिल्ड खसूर लग रहा था, पाकिस्तान ना खपे ये जना रहा, उससे अमन हुआ, अब किसी ने शायद काई भी ना सके पाकिस्तान खपे, अगर इन में स किसी एक को कोई इस कि सहाँ शायद मौदाना फदरीमान भी इसमें और सर राजबल हाग साभ भी इसमें काउंट किये जा सकते हैं पर ये लोग ऐसे हैं झिनकी जिंदगी मैं उनके एक लाख मुखालिफ हूँ खोसा उनके लाख मुखालिफ हो किसी के पर हम यह समझते हैं कि इनकी जिन्दगी जमानत है पाकिस्तान की और अगर इनको नुक्सान पहुंचा तो यह अतावला ताड़ा तो बता नहीं समझता भी नहीं को मजा की समझता है इतनी तस्वीर लेके आ गया मलून की भी और उसकी और इल्जाम लगा दिया यह को अगरान खाने एक है जिन में चेर्मन बिलावल है आसिर दर्दारी है मरियम है और नौाज श्रीफ है और सिराज अलाग साब और मौना फदुलमान अब यह जैसे मैंने का हम जैसे हो को तो कुछ हो जाए बहर जाए शोर हूर थोड़ा था पड़ेगा लोग आओ बका और मारने वाले को काफिल ठेराएंगे पर यह चीज़ नहीं होनी चाहिए सियासत में मजब को इस तरह मुलबस नहीं करना चाहिए और हम इसकी भरपूर मुझमत करते हैं और समझते हैं कि अगर कुछ इमरान खान को हुआ तो यह जिम्मेदार ही नहीं होंगे यह मुझम हो और यह एक मिनट अगर आप देखें तो कोईटा में एक रजाग शार का कतल होता है जो खुद उसकी बेवा और फैमली कह रहे हैं कि यह तो इनके जो है फ्यूट्स हैं इनके अपने खानदानी जो है छे कतल साथ कतल हो चुके हैं उसमें भी अताउल्ला तारड साब ने सार आपके चैनल्स के प्रोग्राम सारे मौतल करके अभी शायर से पहले अभी उनको दफ़न नहीं किया गया और वो पियस टू पियम थे यानि यह शबाज शरी बोल रहा था उसने आके पहले ही आके कहना शुरू कर दिया कि यह इमरान खान ने कतल करवाया है इमरान खान ने गूंज बेजें इमरान खानी मुल्जम है इमरान खान को पांसी दी जाए यह उसकी जो जहनियत है इस से आप अंदाजा कर लें किस हद तक यह जा सकते हैं सियासत में अतावला तारड़ और पी एमल एन और पीडियम आगे जो लोग उमीदे लगा बेचे हैं वो एक दोस्तने का कि साइब बहुत सब्सक्राइब इस दुनिया की आप तक्रीबां एक तहाई आबादी और तीसा का इंतधार कर रही और पाकिस्तान में नून लीग और पीडियम काधी फैजिसा का इस आप इस दुनिया की तक्रीब अब ये कादी फैदीसा से भी ज्यात्ती है कादी फैदीसा को इन्होंने पहले से उसको उसके माथे पे मोर लगा दी है कि ये मुस्लिम लीग नौाज का बंदा है और हम बड़े खुश है जब आएंगे और सब कुछ बदल जाएगा ये फैसले जो अमर अता बंद्याल करके जाएंगे अगर किये उन्होंने और मेरी दौा है कि वो करें तो ये सारे सेटे साइड हो जाएंगे और बस वो हमारे वो हमारा जाये जाएंगे और फिर मिया साब भी आ सकेंगे मिया नवाज श्रीफ अगर अपने भाई की हकूमत में नहीं आया अपना भाई प्राइम निस्टर उससे ज्यादा क्या उसके लिए माहौल साथगार हो सकता है वापसी के लिए मिया नवाज श्रीफ ने मेरी राये नहीं आना और उनों ने वो जब तक अगर इमरान खान को तो कहते हैं ना कि आप सिर्फ काल कोट्री में डालें जेरे जमीन जब पहुंच जाए तो फिर हमें बताएं फिर हम चलेंगे जास पे बैठेंगे अब वो जेरे जमीन से भी जब होगा तो उससे जब दरते रहेंगे वो खाइफ है आपने देखा जिस दिन ये फैसला आया इमरान खान को इसका जमानत का और सस्पेंशन आफ सेंटेंस का तो इन दोनों भाईयों ने लंदन में एक प्रेस कॉंशनस प्रेस से खिताब किया और ये वह औरे वे थे जेरों से नदर आता था दर रहते हैं कि ये क्या हो गया मारा दुश्मन बाई रहा हो गया तो इस तरह दुश्मन दारी नहीं करनी चाहिए हम इनकी जिन्दगियों के लिए भी दू आगों है स्यास्त में जिन्दगी मौत तक नहीं जाना चाहिए और वैसे आप इखिलाफ करें हमें इखिलाफ है मियाथ साब से पर इसमें मैं समझता हूँ कि बड़ा नर्म रविये की जरूरत है और कादी फैदीसा से मेरे ख्याल में जो तकवात नून लीग और पीडियम ने लगाई मी है ये मायूस होंगे कादी फैदीसा वाहे जाज़ जाज़ जिसने मिलिटरी कोर्ट को अल्रेडी अनकॉंस्टिशूशनल जाबल पिंडी बार असोसियेशन के केस में आईनी तर्मीम भी उसने उड़ा दी तो वो उससे हम वैसे तकवात तो ये रखते हैं कि वो इनसाफ करेगा जो कानून के मताबिक होगा हम सिर्फ इस में तश्वीश थी कि क्यों सुप्रीम कोर्ट में एक दरार पड़ गी कादी के जाने के बाद का अमर बंदाल साब के जाने के बाद शायद कादी साब उस दरार को भी क्रॉस करके और युनाइट कर सकें सुप्रीम कोर्ट को पर जैसे हमने इस डेकलरेशन में का है कि इंकम्बंट चीफ जिस्टिस की इज़त जो मौजूद चीफ जिस्टिस है वो हुमर अताब बंद्याल है आज काल कादी फाइद इसा होगा उसकी इज़त वाजिब है जजिस पे भी और जनता पे अजिस्टिस के खिलाफ दोजार साथ में गुपला की तैरीक हुई थी उसमें हमने देखा कि जो हगोमत के आला का थे उनके लाइसेंस मॉस्तल हुए क्या इस तफ़ा भी कोई वालियम इस तरह देखने को मिलेगा कर देखें हमारा इस मामले में इस पूरानी कर लोगा कर देखेंगे पैमरा किसी के ये बाप की जागीर नहीं है पैमरा एक कौमी अदारा है और ये किसी पर कद्गन नहीं लगा सकता है अगर कोई ऐसी बात होगी तो अदाल्तें भी मौजूद हैं हम भी मौजूद हैं जहां तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के साथ संगम की बात है मैं और इतजाद इस पर बड़ा वाज़े है मैंने मुहतरम आसिफ अली जर्दारी साब को सलीम मांडवी वाला रुखसाना बंगे सबी की मौजूदगी में कहा था बने के बिलावल भुटो जर्दारी चेर्मेन को इसका वजीर शैबाज शरीफ का नहीं बनना चाईए कियोंके पाकिस्तान पीज़ पार्टी नहीं तस्लीम करती शरीफ ब्रादरान के यह भी टीम बनना और अपने चेर्मेन को बिल्कुल नहीं चाहती है और वैसे भी पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी इनको कातल समझती है क्योंकि ये ज्यावलाक के जो है ये मुतबना है और उस वक्त इन्होंने जो है पूरी तरह मुआबनत की थी भूटो साथ को फांसी लगवाने में और फिर उसके बाद जब ये पिशली गवर्मन्ट थी तो ये कहते थे कि जर्दारी साथ जो एवान सदर में बैटा है उसकी गर्दन में रसी डाल के चौकों में लटकाएंगे और शहबाद कहता था पेट में खंजर मारके डॉलर निकालेंगे पता नहीं क्या क्या करेंगे जबनकावनर सा तो एक दफा भी ये जो है कभी रिसीव करने नहीं गयते हमारी बड़ी क्लियर पॉलिसी थी कि ये इस से जो है पाकिसान पीपल्स पार्टी को नुकसान होगा मुस्लिम लीग नून के सास हमारा संगम आज पीपल्स पार्टी को खुद महसूस हो रहा है आज आप देख लें वो जुदाएं हो रही है इनकी रहें जुदा हो रही है आज पीपल्स पार्टी बड़ी क्लیर कह रही है कि नवे दिन प्राइम मिनिस्टर बनना चाहिए लेकिन हम चाहते हैं कि अवाम की ताकत पर आए जिस तरह बाबा शहीद जुर्फकार अली भुटो अवामी स्यासत करते थे रानी शहीद बे नजीर भुटो अवाम की ताकत से एक्तिदार में आती थी पावर पॉलिटिक्स है अब पीपल् सकता हूं ना इतजाज बन सकता है ना कोई और कॉंशियंशिस बन सकता है कि किसी और के मरहून होकर इक्तदार में आना जो है ये पीपल्स पार्टी का मिजाज कभी नहीं हो सकता किसी जमूरी जमाज का नहीं हो सकता है तो जिस तरह कहा गया कि शायद सभी मिलकर तहरीक चल करद कर दो, आना में बें स्कावजाद कर दो, यह लुजाद लो, इससे क्वेरे से जोस्तिस थे जो, नहीं है, सकता दो, है।